दोस्तों, अब हमारे सामने बात करने के लिए आ रहें AICP पार्टी के नेता और एडवोकेट श्री लक्षमन जी मेरे साथियों, मैं आपके सामने आज अपना एक नया रुप सामने रखकर बात करना चाहूं खास करके इस धर्ती और इस धर्ती से चुड़े इंसानों के बारे में मैं जहां खड़ा हूँ, वही मेरी धर्ती है दुनिया में कहीं भी ऐसा प्रवासन नहीं हो रहा इस धर्ती को हड़पने के लिए और छीनने के लिए जो जूटा कानून बनाया गया वो है प्रवासन कानून, जो बार हमने बांद कर रखी है वो सिर्फ धर्ती पर ही नहीं, हम इंसानों के तिलों पर भी है आपको याद होगा वो छूटा सा नंजय कोट गाउं जहां तमिलाडू और केरल के लोग आपस से मिल चुल कर रहते थे ऐसे फेद भाव के बारे में इन्हें नहीं बता था फिर भी मैनत करके, काम करके, सालो साल नंजय कोट के लोग जी रहे थे और ऐसे ही तमिल लोगों पर डीवाईपी पार्टी के लोगों ने प्रवासन के नाम पर धबा लगा दिया है उन्होंने परिमल जी की प्रतीमा को भी तोड डाला घर, बच्चे, परिवार और जिंदगी सब कुछ नच्ट कर दिया डीवाईपी पार्टी के लोगों ने इन्हें छोपड़ पट्टी में नदी के किनारे, गंदी सडक के किनारे ऐसी जगा फेक दिया जो इंसान के जीरे लाइक नहीं है जाते हुए लोगों को इंसानियत छोड़ कर तमाशे की तरह देखने वाले हैं डीवाईपी पार्टी का प्रेसिडेंट अमरना इंद्रा एस्टेट और परिमल कॉल्ली को भी हरपने के लिए धुंखार गुंडो का इस्तेमाल किया गया और इन अत्याचारी क्रिमिनल्स को पालने वाला था अमरना अपने सारे गुनाहों को सबसे छुपाने के लिए अपने मामा विजयानन को एमपी के रूप में वही लेकर आया था और अपने खुद के भाई अप्पु नाम के जहरीले सांफ को अमरनाथ ने आने वाले एलेक्शन में विजयानन के बदले डिवाई पार्टी का अध्यक्ष बना गिया नंजई कोटे में डिवाई पी के इस खून खराबे में लोकल लोगों ने बाहर के लोगों के साथ मिलकर हथ्यारों का करवार शुरू किया और खून खराबा किया अब सोच बदलने का वक्त आ गया है छोपड़ पट्टी के गंदे नालों में रहने वाले अपने तमिल लोगों से मैं लक्षमन वादा करता हूं कि उन लोगों को इस नंजई कोटे में वापस लाकर उनका हक दिलाऊंगा टी वाई पी के जूटे वादों को ए आई सीपी पाटी टक कर देगी बड़े बड़े सवाव और छोटे छोटे दवावों के साथ अम अरनाथ के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश करेंगे और आप में आवाज उठाने की हिम्मत है तो मैं एड़ोकेट लक्षमन आपको बता रहा हूं कि हमारी इस धरती के इंसानों को दराने और मारने के लिए आगे ये हर्गिस नहीं होने देगा बंद कर दो ऐसे नहीं चलेगा ये सिर्फ लक्षमन की जितादी नहीं है ए आई सीपी आज आपको मौका दे रही है ये नंजै कोटे का अर्मान है नंजै कोटे के लोगों को मेरा नमन धन्यवाद प्रवासन क हो और मिर्वासन को रोकना होगा नखर को हमारी सिंद्गी रोशन होगा कि रहासन को रोकना होगा चाहे नया कानून बनाना पड़े रहासन को रोकना होगा तभी हमें अमारा ह concert मिलेगा हुआ है तो रहती है कि अ जो स्वाइब कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, तुम नहीं आ रही हो, प्रेयर शुरू हो जाएगी, तुम लोग चलो, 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 चलते हैं, टीचर, मैं निकलती हूँ, बेटी, क्या तुम नहीं जा रही, प्रिया के पिता तो गुजर गय, मेरी पिता तो यसा है, अगर आप खुद कुछ नहीं कर पाए, तो मैं यहां क्यों रुकूं, जरूर लेंगे, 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 जरूर बंद करो, अब और दोखा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, जरूर बंद करो, अब और दोखा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, ज़ा दिखे कर, बंत करो, बंत करो और थोकता नहीं चलेंगा की यह लक्षमन वकील का जो प्लान था वह तो फेल हो चुका है काूल तो हम लोगों ने सोचा नहीं था के ऐसा होगा इस हात्से को होते देख हमें कुछ न कुछ जल्दी ही कर दिखाना होगा इस मौके का हमें इस्तमाल करना होगा नहीं तो दुबारा ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा मनोहर ठीक से सुन लो इस काम को रात को ग्यारा बजे अन्जाम देना होगा तब ही अमरनाथ पार्टी ओफिस से निकलता है वो अपनी पार्टी ओफिस में बैठकर ही सारा वक्त शराप पीता रहता है अब एक हफ्ता पहले ही घर जाते वक्त उसकी कार एक पेड़ से टकरा गई उपर वाले की कृपा से बच तो गया लेकिन उसके पैर में चोट लगी और कार तो चकना चूर हो गई उस दिन तो बच गया लेकिन मनोहर तुम्हारे लिए ये काम आसान हो जाएगा अब ना तो वो भाग पाएगा ना उसके लोग जमा होंगे जब मनोहर उस पर हमला करेगा हे फोटो दे ये लो कब किसको कैसे उठाना है मुझे सिखाने की ज़रुत नहीं है मनोहर को फोटो देकर बेकार में टेंशन दिया और नहीं तो क्या कोई शेर को उसके चारे के बारे में फोटो देकर बताता है क्या वैसे सूरज विपक्षी पार्टी के लोगों को नाराज नहीं करना चाहिए जीना मुश्किल कर देते हैं चलो गाड़ी निकालो चलो गाड़ी निकालो ए चलो अटो रास्ता दो ये क्या हुआ किसने किया ये हाल पार्टी के खिलाफ हम लोग दंगा नहीं कर सकते हम तो गरीब लोग हैं किसी तरह गुजारा कर रहे हैं वो दुकाने तोड़कर पैसा लुटके चले गए कौन थे वो आप तो ऐसे पूछ रहें जैसे कि आपको यहां के बारे में कुछ पता ही ना हो आप तो यहां कैसा ही है यह इसका है नंजपड़म पॉलिस्टेशन के अंदर क्रिमिनल के जो वार्दात हुई है वो कुछ इस तरह से हैं सर चौदा मर्डर केस हुए है इंस्पेक्टर तुझे अंदर करने के लिए मेरे यह आदमी मिले थे क्या यहां जिन्दा रहना है तो हमारा साथ देना है पड़ेगा इलेक्शन का वक्त है नई तो अमरनाथ सर खुद यहां आते पूरे इलागे में डी वाइपी पार्टी के पोस्टर लगाने थे यह काम इने करना था पर आपने तो इन्हें अंदर कर दिया आप वेसला कीजिए पोस्टर यह लगाएंगे कि आप क्योंकि अगर शाम को बत्ती जलने से पहले पोस्टर नहीं लगे तो अपनी प्यारी बीवी को एक सफेद साड़ी भी दिलादा उमर चलो तू मिल लोगों को लेकर जाओ चंद्रा तू यहीं पर रुकेगा अगर कोई कंप्लेंट करने आए तो समाल लेना आगे तू समझदार है पता है न क्या करना है आएंदा कोई भी उस कंपाउंड के आसपास भी नहीं दिखना चाहिए वरना वर्दी के सारे स्टार निकालके और रिक्षा चलवाओंगा बेटा पिता जी के लिए पानी लेकर आए स्टेशन तो जाकर आये है क्या खुद से पानी भी नी ले सकते किचिन से यह पुलिस वाला है इसे खाकी पहनने का हाक ही नहीं है दूसरा कोई काम प्यों नहीं करता पुलिस के नाम पे धबबा है इतनी पुलिस होने के बावजुद भी अमर का दहशत खत्म ही नहीं हो रहा है यह थो स्टेशन जाकर मच्छर मारता है इसको फोकट का पगार जो मिलता है इसके होने से बहता रही यह ना हूँ जाके चिलू कर पनी में दूप पर यह बस जैसे ही बैठे रहता है आगि सबस्ट का पंधार जय कर शाने शाहते है हैं आप देख सकते हैं हमारी नियूस उनकी टीम बाकी लोग कहा थे वह बाकी पुलिस वाले कहा थे ठाना अंदर से खाले जूँचव क्या भगा था अबसार जो जो एम बेगार इस आज साथ चुगी है। अखिर इस बीच केस में उन्होंने सूसाइड अटेंब्स क्यों किया ऐसा वेशाक की मृत्यों पर हम डिवाइपी पार्टी की तरफ से उन्हें शुर्दांजली प्रदान करते हैं उनके परिवार की हर मदद के लिए हम लोग हमेशा तत पर रहेंगे और वेशक की मृत के बारे में सी बीआ चीप सेकेर्टी ने का है कि इस केस की सी बीआ ज़ारा गहरा ही से तैकिकात होनी चाहिए इस पुलिस्वाले का इस तरह से खुदकुशी करने के पीछे उसमर क्या दबाव होगा इसके बीचे क्या राज है इस मौत को ऐसे मावुली तर ठीक है तो अब मैं भी चलता हूँ विजे सलसे नकल सुदब में लूगा इस केस को सी बीआ इको सौफिया जाएगा अभी हॉस्पिटल के मौचरी से एसा ही बेसर की बाड़ी को बहार लाए जाने वाना है नंजय को जनरल बिना बताए कहां चले गए थे तो इतना लेट हो अगर वहाँ जाना है ना उसके बाद ही हम घर पहुच सकते हैं अप्पू हां उस आदमी ने सुसाइट क्यों कर लिया अरे छोड़ो ना संगीता अपने को क्या मतलब आजा पेटा आजा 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 कौन बैठेगा गाड़ी में इलेक्शन में तुम्हें खड़ा करने वाले हैं वैसे तुम्हें एमपी बन जाओगे क्या अरे जरूर बनूंगा पहले जाकर अपनी दिग्री कंप्लीट कर लो ओ बड़े चले एमपी बनने अमर एमपी बनने के लिए अप्पु मुझसे ज्यादा काबिल है क्या तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो गणपती है और शिव भी है और एक तीसरा आदमी भी है उसकी भी हमें जरूरत पढ़ने वाली है तुम्हारी पैर में चोट लगी है तुम घर चले जाओ मैं काम निप्टा लूँगी इस बच्चे की देखभाल मैं नहीं करूंगा चुप चुप गाड़ी चलाओ बालो, कोन तो अमर नाद अज़ा तुम्हारी तुम्हारी निकल चुके थे ना अरे पूछिये मत अपो भाई आते से में रेलीवे स्टेशन पर एक आदमी को लिफ्ट दे दी उसी में लेट हो गया लिफ्ट दी अरे लिफ्ट ही तुदी है देखो कैश लाते वक्त बेकार में दूसरे को लिफ्ट नहीं देनी चाहिए समझे अगर कुछ हो जाता तो आप तो जानते ही है उस सावधान एक्सप्रेस के टाइम के बारे में जानता हूं पर मैं नहीं जा कैश तो सेफ है ना भाई कैश सेफ है मैंने सोचा आपको कैश दे दू कौन था वो दिखने में कुछ खास नहीं था जहां तक मुझे याद है 10-12 साल पहले मैंने उसे कहीं देखा था उसके बाद का कुछ याद नहीं हां उसकी आखे देखने पर लगता था कि मैं उसे मुझे ऐसा लगता था कि कुछ सालों पहले वही मुझे मुझे मुंबई लेकर गया था वो आदमी बहुत इंटेलिजन्ट है भाई उसे बहुत सारी भाशाओं का ग्यान है वो तमिल वालों से तमिल में बात करता है तेलगू वालों से तेलगू में और कंणड वालों से कं करने लगा ऐसा लोगों का कहना है भाई ऐसे पांच साल गुजर गया मेरे मन में एक आइडिया आया क्यों न उस आदमी के आक्रोष को फिर से सरकार के खिलाप जगा कर क्यों न उसका साथ दे मैंने तु ऐसा सोचा था पर मैं क्या कर सकता हूं है न अपू भाई एक पैग मिल एए विजू मेरे लिए चाय ले के आना सुन रहे है हूं हूं है प्रवाई यह चाय दे मेरे पास नहीं है टेरे पास नहीं है जल्दी आरे कहां मर रहा ता इतना देरा तू भी चाय ले ले इसके पास तो यह लोग अभी नहीं सुधरने वाले लगता है इससे काम कनिये को इच्छा नहीं है अरे वैशाकन सर एक बात बुलू स्टेशन को साफ करना हो तो मेरे पास आदमी है अरे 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 अबदुल चाय पिके तो चाह अबदुल बैरे चाह अरे जरा जल्दी चलना ये तो मैंने मान लिया कि हम सब हार मानकर यहां खड़े हैं तुम भी मानती हो क्या हार मानकर पीछे नहीं मुड़ सकते यूनिफॉर्म पहन कर बैग लेकर घर से बाहर निकलेगा तो यही सोचूंगी न कि यहां आ रहा है मैंने कुछ गलत कहा क्या आज कलके लड़के तो आज़ें और टंकी के बारे में मुझे बताया अगर यह ऐसे ही करता रहता तो यह नौकरी भी हाथ से जाती मैंने सही कहा ना ये बात सही है वही तो मीरा मतलब है वो बीना काम का ही घुंते रहते हैं अगर मेरा पोता यहां नहीं आया था तो मुझे खबर तो करनी चाहिए थी उसे जितना हो सका मैंने उसे ले किया चाहिए ले किया आप गलत मत समझे हम लोग पुलीस वाले तो जरूर हैं और यह पुलीस टेशन भी है सही कहा लेकिन हमारा काम पुलीस वालों की तरह नहीं है यहां का मावल ही ऐसा है अफसोस अफसोस हाई में लोग कॉन्सा प्लोस्टेशन में शाड़ा... कॉन्सा प्लोस्टेशन लिखाया ? नंजय कोटे, ब्रांच चाहे कोई भी हो, बस वो पुलिस चेशन है, इतना ही काफी है. यहां नंजय कोटे में मैं किसी का रोना धोना सुनने नहीं आया, लेकिन कोई किसी की वज़े से यहां पर मैं कुछ ही दिनों के लिए रहूँगा, लेकिन जब तक इस पुलिस चेशन में रहूँगा, अब तक हम सब पुलीस के ड्यूटी निभाएंगे, आया समझ में, यह वापस समझाओं, चलो अब बताओ, अपने अपने बारे में अपने अपने बारे में. सर, कुट्टम पिलाई, ASI हूँ, इसी साल रिटार्मेंट है, सर मैं गोविन, सर यह मेरा पोता है गोविन, हर चीज में माहिर है, यह बात और है कि जो भी करता है सब गडबड हो जाता है, सर मैं ट्राइवर हूँ, भीजू, पैतिस साल का हूँ, फैमली के साथ रहता हूँ सर, मैं राइटर सुन्दर हूँ, पैतिस साल का हूँ, मेरी एक बीवी और दो बच्चे है, विजू, अपनी जीप की स्पीड कैसी है अभी, सर, जीप की जितनी स्पीड है, उतनी स्पीड से चला कर अभी वापिस आता हूँ, अब जीजल का खर्चा मैं दोगा, जहां कहू अब आपको किसी से डरने की सरुवत नहीं है जो, यस से, जीप तयार है, हाँ से कर दो, यस से जीप कर देद से टाहाँ से जीप जीप की से जीप कर वापिस, जीप है अब खर्चा मैं दोगता, जीप कर दोबद आता है, यसलिप है, जीप आपको की जीप की जनी से तो. जिकायत कर्दा का नाम और पता गुप्त रखा जाएगा पबलिक से हम सपोर्ट की अपील करते हैं एक बात और ध्यान रखिए आगे से अगर किसी ने आपको कोई धमकी दी तो सुन्दरम, बसकरो ठीके साथ साथ पेरुमल नाम के एक सड़क है ज्यादा तर तमिल के लोग वही पर रहते थे लेकिन अब अपू के शासन की वज़े से उन्हें प्रवासन करके जाना पड़ा है अब कोई भी तमिल यहां नहीं रहता है सर वापस आने वाले अमरनाथ के नाम से बहुत डरते हैं सर सच मूले तो यह बहुत बुरा है सर इस प्यारे से शेहर को पापियों ने एक जंगल बना करके रखा हुआ था जबसे तू यहां पर शिकारी बनके आया है यह लोग डर डर क्या भागने लगे हैं पर इतना कुछ होने के बाद भी मैं ही हूँ जो तुमारे साथ अब तक खड़ा हूँ अब तो नंजे कोटी के तुम ही राजा हो तो प्रजा पे कुछ आहसान करो ना मालिक हो सके तो थोड़ी सी हमें भी पिला दो मालिक इस गाओं में कोई मर्द नहीं है क्या राजेनरा मर्द क्या और वो भी यहाँ पर हाँ थोड़ यह क्या पर हाँ मैं जेरा नीचे डखो के आठाओं मैं खराब कर दिया है हेलो हम तहाँ जा ले अब अब तयार हो गया के निया हाँ भाया भी तयार करे लागा अरे डिलीवरी करना है बाई इस बंदे में बहुत गर्मी है मेरी बात तो बहुत हलके में ले रहा है हुआ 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 पाप्पू, जब वो यहाँ आया था, तो उसके साथ केतने आदमी थे? बाईया, कैसा सवाल कर रहे हैं आप? अगर मैं चाहूं, तो अभी पुलिस टेशन पहुचकर उसे उल्टा लटका कर मार डालूगा, और इसमें वक्त नहीं लगेगा, ये देखिए इलेक्शन होने वाले हैं, इसी लिए छोड़ दिया उसे तो फिर वहाँ जाकर बोलना चाहिए न, चार भाड़े के टट्टू अपने पास रखके, ये चोर पुलिस का खेल मेरे साथ नहीं खिलनेगा वो अपना पाड़े किसी और के हाथ से धुलवाना चाहता है क्या अरे वो दोनों भाई ऐसे ही मुझसे आकर मिले, देखो कुछ बातें छुपा कर रखने में ही भलाई है, यही अकलमंदी है अकलमंदी की बात कर रहा है, अपने बदन पर ओड़ने के लिए एक छोटा सा कबड़ा नहीं था तुम लोगों के पास, इतनी जल्दी भूल गया क्या विज्यानंद, तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुंचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया एमपी यादाश्त कमजोर हो गई तुम्हाई डॉक्टर, इसका बीपी बेकार में चेक कर रही हैं, जाकर बच्चे को देख तुम्हारे भाई के खिलाफ मैंने कभी कोई बात नहीं की है लेकिन अभी जो यहां पर बैठा है, वो मेरा बाप है उसी इज़त से बात किया करो अरे, जस्ट मिस जो हम आइस्क्रीम फैक्टरी में पावर सप्लाई देखे थे थे न, वो एक गैस सिलिंडर के पावर के बराबर है एक बड़े बंगले को उड़ाने के लिए, एक गैस सिलिंडर काफी है आप क्या बोलते हो सर, आपके कॉर्टरेस में गैस सिलिंडर रहना, उसके उपर में एक एकस्पेरिमेंट करूँगा, अगले संड़े उसे निकाल कर रखिए देख लूँगा सर, सुन्दर्म ने फोन किया था, वहां रास्ते में डिवाईपी पार्टी और एसीपी पार्टी के बीच में जगड़ा हो गया है उसने हालात समालने की कोशिश की पर उससे कुछ हुआ नहीं, वो पूछ रहे कि आप जाएंगी वहां सर, मारने वाले डिवाईपी पार्टी के हैं, प्रवासन ने जन्हें पार्टी से निकाल दिया था, उनसे मिलने के लिए कर रात को आया था, लगता है इनके दिमाग में कोई प्लान है, जब मैने जाकर पकड़ने की कुशिश की तो मेरी बात भी नहीं सुने, प्यारे देशभक्त नागरिकों, जब एक बेगुना आदमी को दो गुंडे मिलकर मार रहे हो, तो गाव वाले खड़े होकर तमाशा देखें, ये गलत है, एक सिम्मेदाब नागरिकों कभी खड़े होकर तमाशा नहीं देखना चाहिए, आज जो किसी और के साथ हो रहा है कल वो आपके साथ भी हो सकता है, तो क्या करेंगे? अब आप लोगों के सामने असली तमाशा पेश किया जाएगा गुंडा गर्दी का समय अब समाप्त हो चुका है, कैसे? ये आप आगे देखेंगे उची आवाज में धमकी देने की कोशिश भी मत करना, उची आवाज सुनना मुझे पसंद नहीं, और रही मुझे धमकी देने की बात, तो तेरा बाप भी अगर दुबारा जनम लेगा ना, तो भी कुछ नहीं हो सकता ये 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 हैं नहीं है इस पे उमर का नाम लिखा है उमर को उठाओ इस लेटर में लिखा है रसाक को उठाएंगे इसमें भी लिखा है रसाक को उठाओ बीजु को उठाने लिखा है अब इसने क्या गुनाह कर दिया उमर को उठाओ लिखा है उमर को उठाने की हिम्मत है क्या उमर बहुत बड़ा सेड़ दर्द है सर अगर तुमारे अंदर हिम्मत है तो इन सब को छोड़ कर अमरनाथ को उठा के दिखाओ कि लिखने वाले का नाम जोर से पढ़ना एक लेटर पर भी किसी का नाम नहीं लिखाया है सर जिन जिन को उठाना है उनकी कंप्लीट डीजेल मुझे मिलनी चाहिए हमारे पास उनकी कोई डीजेल नहीं है सर वो डॉक्टर सहीबा इंतजार कर रही है बच्चों को वेक्सिनेशन देने की बात कर रही थी आप जारा उनसे मिल लेंगे क्या ओओ क्या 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 सर में संगीता हूं डॉक्टर संगीता हैद्रबाद से हूं अमरनात मेरे कजिन है वो यहां पर नहीं आपाय तो उन्होंने कहा कि मैं आकर आपसे बात कर लो मड़म आप डरिया मत जो भी है सर देख लेंगे नंजन कोटे में आना ही आपकी गलती है संग यह जो आप चोर और पुलीस का खेल खेल रहें न अगर यह चलता रहा तो आप कहीं के नहीं रहेंगे और आपके लिए अच्छा रहेगा अगर आप अमर के मामले में दखल अंदाजी ना करें इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजे यही कहने आई थे MP विजयानंद के एक लोती मिटी विदेश से पढ़िये डॉक्टर है यह एक हैदराबाद के लड़के से प्यार करती थी और वो दोनों बहुत क्लोज थी लेकिन एक दिन अचानक उसके प्रेमी का एक्सिडेंट हो गया और एक्सिडेंट के बाद वो कॉमा में चला गया डॉक्टर ने कहा कि उसका बचना मुश्किल है तो अमरनात ने उसके प्रेमी को उसके ही सामने मार डाला और प्रेगनेंट हुई संगीता को यहां गाउने करा एड्वोकेट लक्ष्मन जो अध्यक्ष्पद निभा रहे थे उनके जगे आप किसी और को चुर्ना होगा अगर उस पद के लिए किसी और ने कोशिश की तो उसका भी मनोहर जैसा ही हाल होगा यहाला जब पार्टी के लोगों को पार्टी में विश्वास ही नहीं है तो इलेक्षन से पहले AICP को अलग करने में ही भलाई है तो फिर सब लोग सर्व सहमती से किसी एक व्यक्ति को अध्यक्षपत के लिए चुनो वही इलेक्षन लड़ेगा पार्टी के चार-पांच नाकामयाब मेंबर्स में मैं भी हूँ सिर्फ पांस साल पहले तक ही हमारे पास जनता के विश्वास और सपोर्ट की ताकत थी लेकिन अमारनाथ ने उन सब के बीच में डर पैदा कर दिया उस बदनाम DBI पार्टी को खरीद लिया सिर्फ इतना ही नहीं इंद्रा स्टेट के हजारों परिवारों का नाम ये कहकर काट दिया कि वे दूसरे राजचके हैं लेकिन जो लोग AICP पार्टी में शामिल थे उनको हटाने की इमत नहीं कर पाए पर जब वो लोग गाँ छोड़कर जा रहे थे तो उनसे हमदर्दी नहीं जताई अगर हम ऐसा करते दोन लोगों की शक्ती से हमारी पार्टी मजबूत होती अब इलेक्शन तक इंतजार करना होगा मज़ा और कुछ नहीं कहना आप हमारे दर्शकों को क्या ये बता सकते हैं कि आखिरी समस्या का आप लोगों की तरफ से कोई हल निकल भी सकता है या फिर नहीं इंद्रा स्टेट में कोई भी नहीं था अब वो ये पूरा स्टेट तो बेचने वाले हैं ये सब कॉर्परिशन में चलने वाली एक शाजिश है तमिल लोगों को वहां से हटा कर इन लोगों ने इस जगह को हड़ा पलिया है इस वक्त हमारे साथ नंजन कोटी के एमपी शिरे विजयन अंदन जी जुड़े हुए है हेलो शिरे विजयन अंदन जी आप सुन रहे हैं हाँ हाँ मैं सुन रहा हूँ अब सवाल पूछी एलेक्शन अब काफी नस्दीक आ चुके हैं एक सीट के लिए कई सारे उमीदवार एक साथ खड़े हैं अब ऐसे वक्त पर तो क्या डीवाइएसी दो भागों में बढ़ने वाला है या फिर जो साथों से चलती आरे ही प्रॉबलम इसी तरह इस साल भी यूँ ही चलती ही रहेगी या कोई सॉलुशन निकलेगा उसका मिस्टर वेनु आप जो सवाल पूछ रहे हैं वह गालत है दीवाइपी पार्टी के पास गुंडे नहीं है बलकि उनके समर्थक है और उनके भावनाओं को कुंड़ाकर्दी का नाम बत दी नजाने मुझे इसा क्यों लग रहा है कि आप मेरे सवाल से भावने की कोशिश कर रहे हैं मिस्टर विजिन अंदन नजन कोटी की क्राइम रिपोर्ट इस वक्त मेरे ही हाथ में है आपका है तो मैं न्यूस चैनल पर सुनाओं आपकी पार्टी के कई सारे लोग इन क्रिमिनल अक्टिविटीज में सगलगी आपका है तो मैं उनके नाम भी सुना सकता हूं सुना दूं हलो हलो विजिय अंदन जी कहा चले गए हलो तो मैं क्या करूँ हर पार्टी के लोग अपने समर्थकों के साथ भाषन देने इलेक्शन आने वाला है अगर इन लोगों में मेरे दल को कमसोर करने के इतनी हिमत है अगर मीडिया की आड में कुर्सी पर बैट कर अपनी मनमानी करोगे तो फिर हमें इसके बारे में सोचना पड़ेगा तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ तुम ही बताओ जो बोलू करोगे करूँगा जरूर करूँगा जरूर करूँगा बुआ कर अखके ओओ पर टो बहुर दो. सबस्पने खोरहते हैं. जोड़ोगा. अरे मंद्टीप आपको देरीकरा. जोड़ोगोगा. उमर, तुम्हें समवार को पुलिस टेशन आना होगा, ऐसा ही नहीं बुलाया है तु पुराना अब्दुल नहीं लग रहा है, तेरको ये ठुले लोग प्रमोशन तो नहीं दे रहे मजाग बंद करो उमर, तुम्हें सुम्वार को पुलिस टेशन आना ही होगा, यही तुम्हारे लिए बेतर होगा आऊंगा ना, वह इसे भी उस नए इंस्पेक्टर से अब तक मुलाकात नहीं होई, आके मिलता हूँ अच्छा इसे घर में सब ठीक ठागे ना आप से कुछ कहना था मैं बच्पन से इंजीनियर बना चाहता था लेकिन मेरे पापा ने मुझे अपनी तरह एक पुलिस वाला बना दिया, यह उनका सपना था अरे यह क्या, सिलिंडर है आग लग गई तो यह लीजी फिर भी मैंने ट्रेनिंग के साथ बीटे कम्प्लीट किया इस बीच में उनका स्वर्गवास हो गया तब से मैं ड्यूटी जॉइन करके अपनी दादी की सेत रहता हूँ यह जो इसमेल है यह वाकई गैस की है या फिर तुम्हारे पेट की गैस है सर सर यह रेगुलेटर काम तो कर रहा है ना आजकल खाना पिना ताइम पर नहीं हो तो दो दिक रहा हूँ है अरे कहां भाग रहे हो अरे कंवा भाग रहे हो अरे रुको तो अरे लुको मेरे लिले सर डेयो लेडीज होस्टल के बगल में एक घर किराय से देना है सर आपको किराय के घर की तलाश थी न लेडीज होस्टल के बगल में एक घर खाली है जो पिछली कुछ समझ हाँ सर मैं पोच गया हूँ जर आपके क्वाटर से धमाकें के आवाज आई थी हाँ तुम्हें एक दिन लेट क्यों आए वह क्या है न सर मुझे लोगों को इंतजार कराना बहुत पसंद है मुझे भी अगर हमारा साथ दोगे तो ही तुम चैन से जी सकते हों आज तक मुझसे किसी ने ऐसे साथ देने की बात नहीं की चलो आजाओ आइंदा मैं तुम्हें कभी किसी नेता के साथ नहीं देखना चाहता और उसी तरह एक भी नेता तुम्हारी खातिर मुझे नहीं मिलना चाहिए दोनों में से चाहे जो भी होगा उसका नुकसान तुम्हें ही सहना पड़ेगा और हाँ उमर कोई अच्छा किराय का घर हो तो बताना जरा देखना है गाड़ी निकाल नमक वगेर ठीक है ना? स्टेशन जाने की बात से ही गोविंद अडर जाता था एक दिन मैंने पूछा कि गोविंद आज तुम पुलिस स्टेशन कैसे जा रहे हो पता है उसने क्या जवाब दिया कि सर वहाँ पर है वैसे सर आप यहां है तो क्या वो स्टेशन नहीं जाएगा रुक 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 सुबह नहाया था क्या? पारवाती जी मैंने सुबह नहा लिया था सर मामला इतना मामूली नहीं है जिन जिन गुंडो को हमने बुलाया वो सब पुलिस स्टेशन में है और हम टाइम पे नहीं पहुचे तो गडबड हो सकती है इसलिए हमें जल्दी निकलना चाहिए प्रुबड़ नहीं है झाल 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 कट्टुम भाई दो चाय लाना सुन्दर चाय लेकर आओ आपको लाने में कोई तकलीफ है नहीं सर यहां का एक्शन भी सने करना चाहता उसके लिए अभी टाइम है क्योंकि अभी तो सिर्फ बाते ही होंगी आप जाके आई यह हाँ ठीक है जाता हूँ उस आदमी का नाम बता न जिसके बाल लंबे हैं वो लंबे बाल वाल न उसका नाम रजाक है बैंगलूर का रहने वाला है हम जो भी कहेंगे वो करेगा दस साल से इस आदमी के साथ कौन कौन है पास सालों से एक साल से चुपने से कुछ नहीं होगा सामे आओ कितने सालों से इनके साथ है बारा साल होगा सर यही बात तो मैं इतनी देर से पूछ रहा था सार्च सौरी को टुम्बाए क्या बात है अप्पू तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया क्या वो अप्पू के हाथ नहीं लगा इसलिए मैंने उससे नहीं पूछा तुमने उसे अपने घर रखके बचाया था ना सच बताना इतने आद्मियों के साथ हाना यह कोई अकलमंदी नहीं है यह सोचने के लिए दिमाग चाहिए और वो दिमाग तुम्हारे पास नहीं अब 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 उस दिन सिगनल पर मारे जाने वाले जैस का भाई कौन है मैं हूँ सर और जो मार्केट में मरा उसका बड़ा भाई कौन है मैं लिस चौर भी लंबी है तुम्हारे दोस्त को जिसने मारा है वो इस तरफ है और तुम्हारे दोस्त को जिन्होंने मिल के मारा है वो इस तरफ है ये खुन खराबा कभी खत्म नहीं होगा और इनके घरों में जो बच्चे पैदा होंगे वो भी आगे इसी का बदला लेंगे अपने बच्चों के बारे में सुचो यहां आज के बाद बच्चों को पोलियो डोस पिलाने के लिए भी घर के बाहर कोई कदम नहीं रखेगा अगर ये इस घोटाले में दुबारा दिखा तो उसकी जगे तू बिटेगा ओ, सर आगे अरे सर आगे अमर ये दिखाएगी तो तेरे सारे काम हो जाएगे कोई टेंशन नहीं ले बेटा अच्छे से बढ़ाए करना हां पिता जी चाहिए उस वक में थोड़ा डर गया था लेकिन आपकी टेंशन जाद थी वह आज नहीं तो कल चला जाएगा लेकिन आप और मैं यहीं रहने वाले हैं ना खेर छोड़ो अबदुल्ला मेरे खातेर अपने सर से बात करो उसे समझाओ कि यहां ऐसा नहीं चलता यहां कोई किसी के काम में टांग नहीं यडाता मैं आपके काम में यडाता आप मेरे में यडाते परना टांग कट जाती है अ दिधी इसकी क्या जरूरत थी अचाहे बहुत अच्छी है जैसे मैं यहां आया वैसे ही बीजू सर के घर कुटूम सर के घर और गोविन सर के घर में जाओंगा और उन्हें भी समझाने की कोशिश करोंगा आगे तो आप लोग जाने आप लोगों की किस्मत चलता हो असर? के, चलो कर दोदेसं गरूस हो के दोदे स debitक्राuard के घर कर दोदू üzर जर फोदो पढ़ को आप हो अच्छी है बाई घंटी बजाओ अरे ये सीडियों से नीचे उत्रो हाँ अब ऐसे मत घुरो यहीं गोविन का कारनामा छिपा है जाकर गोविन से कहो कि उमर भाई मिलने आए ओ तो तुम ही उमर भाई आधी रात को अकेले घूम रहे हो तुम्हारे घर वाले तुम्हें मना नहीं करते मेरा गोविन्द और उसके सर तुम्हारे ही घर पर गए है जाकर उन्हें वापस भेजो जल्दी जाओ अब्दुल्ला स्टॉप अब्दुल्ला स्टॉप भाई अच्छा है प्रूरी अगर नहीं लगता है यह बिल्कुल नहीं लगता है अगर बंदूग चली तो बंदूग चले तो भी खरे उमर आड़े आना भे ज़िया हो अभी बाहर से आया इसके रिए चाय आँ कोफि लाना बातों मैं बूली गई कि तुम्हें चाय भी लानी है अब भी लाती ह अमर रहत है यार रजी आम उस्ते पूछ रही थी कि नंजेई कोटे का क्या हाल है नंजेई कोटे मेरा ठोड़ी ना है यार रहने के लिए घर नहीं है और साथ देने वाले बीवी बच्चे नहीं है लेकिन तेरे बारे में सोच के अफसूस हो रहा है कि तेरे साथ ही इस बारे में जान के बाहर बताएंगे तो तेरे दिल पे क्या गुजरेगी इसलिए कह रहा हूँ आगे से कोई सवाल या पूस्ताश करनी हो तो मुझसे पॉसनली मिलके कर रहा हूँ जिस घर में औरते रहती हूँ और वहां घुसके टाइम पास करना अच्छी बात नहीं है गंदी आदत है अब जूस तो बहुत अच्छा बनाती है अहां जोता हूँ मैं इंजोए शड़ो आजो तो फिर अब तुम्हे अकल आजाएगी झाल हुआ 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 है क्या बात है बच्चों ने गुंडागर्दी छोड़ दी क्या है गुंडागर्दी हम भूल गए हैं सर आप तो हम लोग ठेले चलाते हैं जो प्योप्य और AICP दोनों पार्टियों के बीच में गढ़बंदन होगा ऐसी ख़बर मिली है करनाटक के साथ और तिलंगाना स्टेट की पार्टी के साथ मिलकर दीओपी गढ़बंदन करके सिलेक्शन में केंद्र इलेक्शन का सामना करेंगे ऐसा लोगों का कहना है ऐसा बाब जी के अध्यक्ष के लोगों का कहना भी है तिलंगाना बाब जी अध्यक्ष को MP स्वामी और DOP पार्टी दल का MP विजयानद और उनके साथ डॉक्टर संगीता दीएस्टी दल के अध्यक्ष है अपने लोगों को सीट मिलनी ता है लाल जंडा जीता तो राजसभा हारा जंडा जीता तो लोकसभा तो ये मंत्री सभा क्या होता है ये राजनीती का खेल है हमारा अगला टार्गेट दिल्ली है भाई कुछ समझा ठीक है मैं बताता हूँ सर कौन सा पुलिस वाला था वो उसके पुलिस स्टेशन पहुंचने से पहले तक तुम लोग गिल्ली डंडा खेल रहे थे उन लोगों से कैसे निपटना है ये बात समझानी पड़ेगी क्या बात वो नहीं है सर वो पुलिस वाला बहुत गरम खुपड़ी का है उमर फिलाल मुझे छोटे लोगों के बारे में सुनने का टाइम नहीं है वो जो कोई भी हो इलेक्शन होने तक उन सब को अपने काबू में रखो खा के जाना भूग लगी होगी सर मैं जाकर डॉक्टर से मिलकर आता हूँ सर डॉक्टर के कहने के मताबिक अब्दुल्ला का दायना पैर ओपरेट करना पड़ेगा सुन्दर कैसा है वो अभी बॉर्ड में है वो उमर था सर रास्ते में लोटते समय ये सब हुआ असल में वो आपको ढूण रहा था अचानक पीछे से हमला कर दिया से अवर्ड में व्रेड़ेग कर दोन डॉर्ड सर लगता है वो हत्यार लेकर चले गए ले जाने दो अपने पास समय है ज्यादा आदमी नहीं मिले किया यहां क्यों आया है पीट में बहुत दर्द था डॉक्टर ने का अच्छे से मालिश होगी तो ठीक हो जाएगा देख इस नंजय कोटे में जो भी आया है कभी काम्याब नहीं हुआ अगर हुआ भी तो यहां से बाहर नहीं जा सका अगर तुझे लगता है कि मैंने काम्याब भी हासिल की है तो इसका मतलब वो पुराना नंजय कोटे नहीं रहा हुआ है Savior! अमार! अमार! कि आया अपलत अंहें Qi लुए कि अधू घुए खाँ 5 युछ 1988 27 29 पुलिस टेशन में जो तुने किया उस बात को मैं भूला तक नहीं था और उस पर तु मेरे घर में घुसाया तुझे पता नहीं तुने किस से पंगा लिया है एव एंकार्ट खतम कर देजे झाथ कि युझे कि जाकी कि भुप युप कि उब कि लाऊ प्रॉटो और काट डालो इसे कर दो कर दो में आ दो कर दो कर दो कर दो यहाँ अज मैंस कि घिंगा किनम अल्फ आई अब कि एवा आई पकक एवा किवा आई अड्यों झाल धवाल दिकलों करते दो! है! ठाह झाँ अजर को फियो जिर माँ! कर दो कर दो बिजू सर सामान लेके आ गया तो अब क्या करे अब इसका दाया पैर काट दो और अब्दुल्ह जब अपनी आख खोले तो ये दुनिया ना देखे सर अब्या सर और अपनी आप प्रद नंत हम single कि देखे खड़ सर, हमें इसका किराया तो देना ही पड़ेगा और सबूत मिटाने के लिए इसे किसी तालाब या नदी में फेकना होगा तो फिर उसका दूसरा पेर भी काट दू क्या नंजय कोटे से कई लोगों को मार कर भगा दिया गया उनके वापस आने से भी नहीं बनेगा ये नंजय कोटे अमानाथ और अब्बू सबको जोपड़ पटी में भेज देंगे अपोजिशन पार्टी क्यों है इसलिए उन पे रहम दिखा रहे हो क्या उन बातों के जरीए अगर तुमने गंदी पॉलिटिक्स करने की कोशिश भी की ना तो मैं उनका साथ नहीं दोंगा और तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो वो सारे हाथ पे हाथ रखके खड़े थे जब उन्हें भगाया गया था मेरे अंदर के शेर को चगाओगे तो पहले उन्हें चीरोंगा सर ये पार्टी की बात नहीं है मैं पार्टी से अलग हो चुका हूँ वैसे भी नंजे कोटे में रहने वाले सही हैं क्या वो भी तो गलत है सर मेरे साथ आम लोग खड़े हुए पार्टी के लोग नहीं सबकी ख्वायशे की जुगए हैं उन्हें वापस आना चाहिए उन्ही के कहने पर मैं ये काम कर रहा हूँ और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए आपका वक्त बरबाद नहीं करना चाहता मुझे लगा था कि आप हमारा साथ देंगे एक बार चलकर वो जोपड़ पट्टी देखिए आपने जो भी कहा मैंने सुना अब मैं जो कहूंगा वो सुनिये नंजय कोटे में अभी भी सबका घर है तुमारा जो भी नुकसान हुआ है संपत्ती, सामान और धर्ती उन सब के निशान वहाँ पर मौजूद है तुमारी पहचान नहीं खोनी चाहिए तुम लोगों की कॉलोनी और इंद्रा एस्टेट अभी भी नंजय कोटे में ही है अगर तुम हिम्मत करके फिर से वही जिन्दगी जीना चाहो तो तुमें कोई ताकत नहीं रोक सकती तुम सब को ये हख है कि तुम भी सोमू की तरह जीओ हमारी एकता नंजय कोटे में वापसी तक ही नहीं रहेगी उमीद करता हूँ कि आगे भी बनी रहेगी जो लोग पार्टी छोड़कर आए हैं वो भी नंजय कोटे के ही लोग है अजय, बाबू, प्रसन्ना, दीपू, वहीदा टीचर और रिनु मेडम आज तक किसी भी अकबार और टीवी के लोग आकर हमसे नहीं मिले है अमरनाथ की डर की वज़ा से ऐसे में जब लोग वहाँ जाएंगे तो अमरनाथ ये देखकर चुप रहेगा क्या नंजय कोटे में वापिस आने का दिल तो करता है लेकिन हम लोग जैसे सोचने वैसे होने वाला नहीं है यहां जितने भी लोग हैं उनको डर अमरनाथ से ही है वो बहुत ख़तरनाक है तुम्हारे अंदर जिस चीज का डर बैठा है पहले उस जर को निकालो और उस जर को खतम करने के लिए तुम लोगों को वहाँ जाना ही होगा पुलिस वाले ने मेरा पीछा किया और राष्टे में मुझे गाड़ी से उतार देगा बीच राष्टे पर मुझे बहुत मारा और उस S.I. ने मुझे पैसे भी ले लिए मैं अकेला आदमी क्या कर सकता था अपु भाई ये जो सूरज है ना ये तमीलियन लोगों से मिल गया है अब वो कैश नहीं मिलने वाला ज्यादा सोचो मत मैं उसे दिन उससे डील करने वाला था लेकिन आपने मुझे रोक दिया आपकी वज़े से मैं रुक गया वरना उस दिन उसके हाथ पैर तोड़ देता हमारे आदमी लोगों की सोच बदल के रख देंगे और इसलिए मैं बोलता हूँ क्या बोलता हूँ? ये कैश हैंडल करने का काम मैं नहीं करने वाला ये मेरे बस की बात नहीं है नहीं तो ऐसा ही बिचारा मारा जाएगा बहुत हिम्मत वाला आदमी है वो वो हिम्मत वाला है इसलिए मुझे पुलिस टेशन बुला पाया भाया अरे यहां बड़ी-बड़ी बाते कर रहा है वहां पुलिस स्टेशन में क्या सामसूं गया था तुझे भौकने वाला कुटा कभी कौड़ता नहीं है जितना भी रकम गया है वो इस पूरे गाहँ वालों को खरीदने के लिए काफी था जानते हो इस इलाखे में जो भी रहता है वो डीवाई पार्टी के प्रती जो इज़त है उसकी वज़ा से नहीं बलकि एक डर की वज़ा से है और उस डर का नाम है वन एन ओल्ली अमरनाथ गणपती बप्पा एमपी बनने का चांस था वो भी निकल गया अब तो नंजय कोटे की कुछ जगा को बेच कर मैं हैदराबाद जाकर अपनी जिंदगी को समार लूँगी इस पर भरोसा करने से कुछ नहीं होने वाला अब क्या हो गया? इतना कुछ तुमें दिया वो काफी नहीं है? अरत पर गुस्सा करो तो श्राप लगता है यह बात कभी नहीं सुनी क्या? नहीं कैसे सुनी होगी? यह सब अनुभव से पता चलता है तुम यही गाड़ी में आराम करो, मैं एक काम निप्टा कर आता हूँ यह तो लड़ाई की शुरुआश है हम पर दबाव बनाने की कोशिश मत करना हमी ने तुम्हें उचाई पर पहुचाया है हमें दबाकर रखने की कोशिश मत करना अमलनाथ, कान खोल कर सुन लो हमीरे तुम्हें इतनी इस्दी है यह सब एक चाल है अमलनाथ, यह सारी चाल है तुम्हें गाउवालों को उटाने का काम रोको यह जंग से पहले का शोला है तुम हमें दबाकर नहीं रख सकते वा, क्या बात है, आज तुमने मेरे इतनी तारीफ की है जितनी मैंने कभी नहीं सुनी तुम्हारे बोलने के पीछे किस की ताकत है मुझे यही जानना था अब तो यह वक्त ही बताएगा कि किस की ताकत में दम है प्रवचन चालो रखो अब भाई से हम बात करें क्या? वो खर्चे के लिए पैसा देंगे हमें? बाई से जितना पैसा मांगेंगे उतना देंगे कंफाम है सचमी? अरे बोलाना सव टकका कॉलेज के फंक्शन में कितना पैसा खर्च होगा हम भी जानते हैं वो जितना मांग रहे हैं उससे आधा देकर वो जगा अपने नाम कर लेंगे अच्छा वो रजाक कहा मिलेगा बैंगलूर में बात कहा है नहीं कुछ नहीं रिजल्ट का कोई टेंचन मतलो मां सब सही होगा बूल्रों ना तो गाड़ी में जा में आता हूँ चलो बैट अंदर बैट भाई में आगे बैट बैट नहीं यह लो सर कुटन है आपको हमने यहां पर इस तरह से बुलाया आपको जबरदस्ती तो नहीं लगा ना नहीं तो आप मुझे यह बताईए कि इस वक पुलिस टेशन में कौन रहता है और यह सारा प्लैन बराने से पहले मैंने किस से बात की थी आपसे ही की थी ना तो मुझे बताईए पुलिस टेशन में मेरे इलावा आप अकेले बैठेंगे क्या चलिए जवाब दीजे जल्दी वो तो ठीक है लेकिन मुझे लगता है कुछ खत्रा है नमस्ते सर साहिगा सर पैसे के लिए नहीं दूसरे काम के लिए आया समझ आती है आपको कैसे पता है सर वो अमरनाथ नहीं अपु ने मारा है सर वो डीवाईपी का अध्यक्षे नहीं इसलिए वैसे क्या आप पूरी बात जानते हैं सर मैं उसी के बारे में सोच रह था मैं भी वही सोच रह था मानना पड़ेगा जैसे ही आपने बात का पता लगा लिया वहां से हट गए चाहे कुछ भी हो डर तो डर ही होता है इसका डर है आप मजाग कर रहे हैं क्या जो लोग आप लोगों को मारने के लिए आये थे आप लोग उनका मुकाबला नहीं कर पाए मतलब उन गुंडों के बारे में के लिए पेट्रोल वाली आप लोगों को बता नहीं है आप लोग तो नंजन कोटे में हैं जाम्ती चाहता है तो सारी बाते सच सच बता données अब ननाच सर के कहने पर पुली स्टेशन में गुंडे लोग आपको खतम करने के लिए पेट्रोल बंबले कर गये हुए हैं यह क्या सर जलिए सर पुली स्टेशन चलते हैं नहीं जाना है शराब पिने के बाहने आया हूँ पर आपका मजाग उड़ाने नहीं आप लोगों को सचाई बता कर कोई फायदा नहीं है पुट्टान सर मुझे मत रोकिये मैं पुली स्टेशन जा रहा हूं इस उमर में स्टेशन पे सोना ठीक रहे है कंट्रोल तुम अपनी दादी के गोद में सो जाओ मुझे बहुत काम करना है चल बाजवट अखरी प्लान क्या है सर बिच्चु अपना हनुमान का रोकिया अपने को पुली स्टेशन उड़ाने का है इस गाड़ी को नहीं हम लोग ग्रूप स्टेड़ी कर रहे हैं ग्रूप स्टेड़ी ओके एक कट करना कट करना कबसे बज़ रहा है सुनो भाई यहाँ पर कुट्टे हैं क्या नहीं डैनसोर अचाहिए क्या मैं यह लेए सकता हूँ संत्रा किस बहुत देर हो यहां क्या कर रहा है पर सर फोन कर दे आपकर सर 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 समझ जला ही सर यह मां क्यों इतना फोन कर रही है यह चुप रहे है हेलो क्या ना मैंतर रोजी जब गर रोजी के कपड़े खीचके उसके बाल को पकड़के उसे रुलाने नहीं आया अगर मैंने यहां पर अपना रूप दिखाया तो उसका सर्थुष पे पड़ेगा अरे यार कुछ भी कर गाड़ी भगा उस आगे वाली गाड़ी को रोख क्या कर रहा है अरे भाई ऐसे क्या बात हो गई जल्दी चला हो देखो गाड़ी को रोखने का अपने को अरे भाई मेरे घर से भी कॉल आ रहा है अरे भगाना गाड़ी अरे बेटा कहा हो तुम आखिर तुमने यह क्या कर दिया है अरे यार बेटा क्या प्राबलम है अरे यार बेटा जी लोग लुक्रीश लोग एचार टी लोगह लोगर सकाषब 실파 लोगर सक्राव क्या में अरे वोगर में अरे अरे ने विए विए बल्हार अरे वाई बड़ा ने विए अरे, दस आत्मी को साथ लेकर पूरे गाउं में फ्लेक्स लगाने के लिए कहा था कि नहीं, ओफिस के बाहर सिगनल के कोने कोने पर अपने दल की जो पोस्ट है, जहां कहीं भी उसे वहां रखो, और सोमू, उस दिवार पे अपना फ्लेक्स क्यों नहीं लगा अभी तक, लग बड़े इंजीनियर समझता है, वो कब किस वक्त आएगा पता नहीं, एक बात तो तय है, तमीलियन लोगों का यहां आने का एक मकसद है, वो इलेक्शन में ज़रूर गडबड़ी करेंगे, यह मैं जानता हूँ, यहां के जो तमील लोग हैं, एक जमाने में हमारे घर पर ख चार लोग बच जाएंगे, तो आप लोग शामिल हो जाईएगा, क्योंकि कभी भी उन लोगों के पास आप लोगों को जाने का मौका, कल कुछ लोग मरने के लिए आ रहे हैं, सब तयार हो जाओ, मुझे ना सुनना पसंद नहीं, सर, चलिए, ज़्वाज़े दुष्वाज़े सर्व जिस ऋफिसर निस युसाइड क्या था उसके भीवे और बच्ची जख्ष्मी बदेरे अग्रीया अटरीया अटरीया अटरीच वालावी क्मणतरा आштक है CORनी पहील दो लो कर शोर्या मीं, यहांना कोई फ्रोडिम यार बाइप, ढूरीघ है किसीमा कर यह एक रहर जाए। आनल हो पधाथ जोच अधरे, मोर्या है कर दो कर दो अ कर दो हूई को एंद ! कर दोरना इज तोर्ण derived ख hedge जिर था हुआ ही जिरंगा ही जिर भाल वही वह झार वह कर दो वह जुआ जब जुआा जो जुआिए जुआ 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 हुआजू हँआएए हुआएए पहन दो जो भाल में कि अारी ना में दो वाल कार्ण टर्वास just e ठर्वास! कार्ण वर्यों ट्वास जिए खिए एब एगा है, एग एग एगा है, जिए एक जब एगाँ है, एगाँ है! एगा थारारी निए, एगा है! हुआ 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 है हुआ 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 है हारी रारो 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 हारी रारो रारो डी वाई पी फिर से सत्ता में आई तो मारनात कात्याचार बढ़ जाएगा अब्दूल बच्पन में किसी बच्चे ने सोचा भी नहीं होगा कि उसकी सिंदगी नर्क बन जाएगी दो पार्टियों ने मिलके हमारे पूरे गाहों में डाका डालके सब कुछ लूट लिया उस हादसे के बास सब डर गए थे और एक वक्त ऐसा आया कि खोन खराबा करने वालों का सरवराश करने के लिए उस लड़के ने अपने आप को तैयार किया बारा साल के लड़के ने दिल में ठान लिया उसे कानून के बारे में कुछ भी नहीं पता था लेकिन कानून के खिलाफ लड़ने की उसने ठान ली थी लेकिन कानून ने उस दिन उसे ही सजा दे के अपनाने की कोशिश भी की थी वक्त तो गुजर गया, लेकिन उसके सीने की आग नहीं पुझी, वो अब भी उसी आग में चल रहा है। भैर झुझी, ए लीचे लिए लग्याओ भी आग में चल अच्न ठकॉग बाहिए ग्याजड़, रिन्हुटेदक, वो बने उसे की आग अच्वार स्भ़े, तोटारी, तो pee Ray बरकोपते metrics चल में भी ओटारी, वो थैसे की आग भी जिनको आपने मार कर भगाया था, उनका अगले हपते वापस लोटने का प्लान है, उनके स्वागत के लिए हम काउवाले खटे हुए हैं, जोपड़ पट्टी में वो लोग नर्व की जिन्दगी जी रहे हैं, जब वो लोट कर आएं, तो उन्हें नंजे कोटे में चैन से जी मांग रहा हूं, क्योंकि उनके साथ पूरा देश है, और देश के हर नागरेक को देश में कहीं भी जाकर रहने का पूरा हक है, जब भी ओपोजिशन पार्टी वाले आकर मुझसे रिक्वेस्ट कर दें, तो मुझे बहुत मसा आता है, लेकिन तुम्हारे रिक्वेस्ट में मज़ा नहीं है, नंजय कोटे में आजादी से घुमने वाले जोपड़ पट्टी वालों को तुम लोग पनाह देने की कोशिश कर रहे हैं, मत करो, मेरी ताकत को अगर कोई कमजोर करने की कोशिश करता है, तो मैं उसे बख्षता नहीं, इसलिए उस ओफिसर को कहो कि मेरे घ हुआ है अप्पू, इसके बारे में आपका क्या विचार है? जो मरने जा रहा हो, उसके खिलाफ कोई आफ़त की बात कहे, तो उसे जान से मार देने के बराबर है. खरीबों का क्या विचलत के अदिन के विचार है, आपका के विचलत कंवार देने के अविचलत का बात क्याया है? आज का दिन गरीबों का खून चूसने वाले जानवरों को मारने का दिन है यह ज्यास का एक बहुत बड़ा दिन है आप लोगों ने जो सफर शुरू किया था उसकी मनजिल करीब आ गई है आप लोग अगर सौ साल बाद भी लोटकर नंजय कोटे में आएंगे तब भी आपको वही पुराना सम्मान मिलना चाहिए आज आप जो एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो वो आपकी कई पीडियों तक काम आएगा इस एक छोटे से कदम में आपकी कई पीडियों की भलाई छुपी होई है अत्याचार के खिलाफ हंकार के खिलाफ दबाव बनाने वालों के खिलाफ ये जंग जो आज शुरू हो रही है उसे इतिहास में दर्च किया जाएगा जिन्दा है इतना काफी है और ज्यादा की उमीद मत रखना और ज्यादा एम धराउडा के खिलाएगा ये पीडमा इतना का एिलाएगा मत दो आजूरू अजूक के खिलाएगाश इतना की घुष्णे जबाड़ सुलाएगा जो एक तना के वालों के खिलाएगा वीदाएगा का छुपी है हमें जिसका इंतिजार था वो दिन कल है हम जब आगे बढ़कर एंकार से भरे हुए अत्याचारियों का सामना करते हैं तो आंस वो के लिए कोई जगह नहीं होती हम अगर डटे रहे तो चाहे कानून ही क्यों ना बदलना पड़े हमें नंजे कोटे में जगह मिलेगी कल सुभ हम पर दबा बनाने की कोशिश मत करना है हमें ने तुम्हें उचाई पर पहुचाया है हमें दबा कर रखने की कोशिश मत करना है हमें ना पर दबा कर रखने की कोशिश मत करना है हमें तुम्हें ने तुम्हें इतनी सक्ती है यह सब एक चाल है अमनात यह सारी चाल है तुम यह जाओ, आपको की जगर फर पर पर्टी मे डोक्तर संगीत अरही है क्या? सर सर लो जो जो खरो, अ करो अपकोड पर्समीश के लिए करेक्म में डोक्तर संगीत है बता देके जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, DSP पार्टी की तैश्यत आपकुछ साथ ही फैल पी जा रही है, और उसे लोग ने किया पुलिस क्या कर रही है, यह हमें देखना होगा सुनो, प्रेस कॉंफरेंस बुला है, तयार हो जाओ यह तमिलियन लोग यहां लौट कर वापस नहीं आने चाहिए, BSJD को विश्वास दिरना होगा, समझें कि नहीं? हमें दूर से देखते ही छिप जाने वाले, और पास आकर सलाह देने वाले, हमेशा वफादार रहें तो मुझे अच्छा लगता है कर दो मुझे अच्छा लगता है JJ BNP!! JJ BNP!! तो प्षाइ! झालन यपध Select새 यद्टे यद्टे यदे यदuggling यदे यदे यद्टे कै का तår सर, बोडी को अभी अभी पैक किया है, वो लेकर आ रहे हैं किया है, वो लेकर आ रहे हैं किया है, वो लेकर आ रहे हैं मैं बीजू, ऐसा ही सर ने आप से कुछ बात करने लिए भीजा है डॉक्टर आप MP बनने का सपना लेकर इस नंजाई कोटे में मत रहो आप ऐसे खड़े रहेंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा, सर के बारे में तो तुम जानती हो, इसलिए प्यार से समझा रहा हूँ, चुप चाप यहां से चली जाओ डॉक्टर बाकी तो इस नंजाई कोटे को छोड़कर तिलंगाना कैसे जाना है, पता ही होगा, याद रखना हर पल तुम्हारे उपर हमारी नजर है, इस बात को याद रखना, चलता हूँ बेटी, अमरनाथ के दबाव की वज़े से मैंने अप्पू को समर्थन दिया, मुझे इसमें ज्यादा दिल्चस भी नहीं थी, वैसे जब प्रेस कॉन्फरेंस होगी तो अप्पू के मामले में दुख जताते हुए थोड़ा आसो बाहा लेंगे और क्या डीवाईएसपी पार्टी का नए अभ्यार्थी कौन होगा, बताएंगे हमें? बताओ इन्हें डीवाईपी पार्टी की नई अध्याक्ष मैं नहीं हूँ, मैं तो अपना खुद का कारुबार सम्हालने जा रही हूँ, थैंक्यू चाची, दरो मत, मैं हूँ, ए सेंदिल, दादी को बोलना, असने के लिए बोलना, ये पुलिस बालोंने कुछ तंग किया क्या, मुझे बताओ न, मैं इनको देख लूंगा हम में से कोई भी पार्टी छोड़कर नहीं जाएगा, हम सब लोग पूरी तरह से एक जुठ हैं, उन्होंने जो काम अधूरा छोड़ाया उसे हमें पूरा करना है, इसके लिए वक्त बरबाद नहीं करना चाहिए दादाजी, हम लोग निकले क्या? यहाँ वहाँ जो भी लोग हैं, वो हमें जीने नहीं देंगे, यह देखकर हम गाउं से दूर जाकर बस गए, लेकिन अब जब हम वापस अपने घर लोट कर जाना चाहते हैं, तो हमारी कोई सुनवाई नहीं है तुम लोगों को कंजोर करनी की उन लोगों की साधिश है, ऐसा नहीं होना चाहिए, अब वो इस्थिती पूरी तरह बदलने वाली है, अमरनाच चाहे जितनी कोशिच कर ले, आप लोग इस गाउं में लोट कर आएंगे ही तुम लोगों ने उक्सारी यहा है, आप रुकिये, मैं बात करता हूँ, सार, हमारी ओफिस में मीटिंग चल रही है, इन लोगों के बारे में, आप फिकर मत करो, आप अपनी ड्यूटी ठीक से कीजिए तो अमरनात के डर से तुम लोग यहां पर आके छुप गयो, यही करोगे, कब तक भागते रहोगे, आप लोग देश में कहीं भी रहे, लेकिन इसके जैसे नेता लोग आपके इर्द गूमते ही रहेंगे, तब क्या करेंगे आप लोग, धर्ती चीर के उसके अंदर छुप अनिता जी, यह अकेला पन और यह भयानक दर्द, आपसे भी जादा हमने महसूस किया है, आपका दर्द मैं समझ सकता हूँ, आप लोगों को किसी भी हाल में नंजेई कोटे जाना ही होगा, दूसरा और कोई रास्ता नहीं है हमें रास्ता दिखाने वाला इस दुनिया से जा चुका है, अब तुम हमें नंजेई कोटे जाकर फिर से जिन्दगी सवारने के लिए के लिए कह रहे हो, मैं जानती हूँ तुम हमारी भलाई जाते हो, इतने साल हो गए है, लेकिन आज भी हम अमरनात के डर के साय में जी र होगी, पर हमारे लिए नहीं है, वो चाहता है ना कि मैं उसके पैर पकड़के गड़गड़ा हूँ, ठीक है, मैं जा रहा हूँ झाल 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 कार्वड़ड़ जाते हूँ कर दो कर था किया तो प्टी टे कि अ कि ltर अो जो प् salt कि अ अंसा अ या कि अदो मुझे दो कहा वाल मेरा और नंजन कोटे का बस एक ही स्वभाव है, जो इस धर्ती पर गिरते ही विशाल पेड बन जाता है, तुम बस एक बौधे हो और मैं एक विशाल पेड हूँ, ना ही नंजन कोटे बदला और ना ही मैं हुआ, हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है यह नंजन कोटे हमेशा मेरा रहेगा तुम लोगों की कमजोरी इसी में है कि उड़ते ही गिर जाते है हुआ हुआ है झाल जगर जड़ जड़ दरिए जड़े लारा जड़े जड़े टहारा है झाल जड़े लोग तॉका एड़े लो साहा है तो तुम जैसे मिट जाते हैं जाते हैं जात game जाते हैं करें दोजीं जाते हुत करें लुट गाते हैं कर दो कर दो झाल झाल जो पर पुट्टी से जो लोग भी यहाँ आ रहे, उनके आने तक यह यही रहना चाहिए अब्दोल, उमर की तरह जिसने पाला था उसकी भी ऐसी ही कहानी बन गई झाल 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 इनके जिन्दगी में भी अब रोश्नी उगने लगी है अपनी पुरानी तकलीफों को भूल कर लोग अब वापस अपने गाउं लोटने लगे हैं नंजे कोटे का वो दर्दना की इतिहास आज सिर्फ एक कहानी बन कर रह गया है नंजे कोटे में जो अत्यचार हो रहा था उसे रोकने के लिए जिस एक नायक के आने की उमीद थी वो नायक आया भी था और शायद वो लोटकर वापस फिर आएगा नई सोच, नई शुरुवात, नई योजना उस शक्स के आने का ही इंदजार कर रही है है यहां आने के लिए तुमने किसी की पर्मिशन ली थी क्या हर महिरे यहां आकर उधम मचा देते हो यह दोड़ना पुरी मेरा इलाका है, यहां से कोई भी बचकर जा नहीं सकता भूपर वाला भी मुझसे बचकर नहीं जा सकता यहां किसे क्या करना है और कैसे जिना है उसका फैसला मैं करता हूँ मुझे मिटाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ हम कोई मुझसे माफ़ी मांगने आगया आएगा या फिर मैं उसका सर काट दूँ क्या हुआ कोई परिशानी है क्या क्या हुआ परिशानी है